आज बनाएँगे आंवले की खट्टी मीठी लौजी, जो खाने में तो बहुत अच्छी लगती है, हमारे शरीर के लिए भी बहुत लाभदायक होती है। आंवले में भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है और आयरन पाया जाता है तो ये हमारे शरीर के लिए बहुत लाभदायक है। हेलो दोस्तों, मैं Anju स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल Maa ki rasoi में। आज बनाएँगे हम आंवले की लौजी, खट्टी मीठी लौजी। उसके लिए 500 ग्राम आंवले लिए, इन्हें अच्छे से धो लिया है और इन्हें धो के एक प्रेशर कुकर में चढ़ा दिया है और उसमें थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है। हल्दी से आंवले का कलर बहुत अच्छा हो जाता है। अब इसका ढक्कन लगा देंगे और कम से कम तीन से चार सीटी लगाएँगे। अब प्रेशर जब निकल जाएगा तो आंवलों को कुकर से बाहर निकाल लेंगे किसी अलग बर्तन में और इस तरह इनकी कलियों को अलग करके इसके बीज को हटा देंगे। सारे आंवलों को इसी तरह अलग कर देंगे बीजों को। आंवले के पीसों को अलग कर लिया है। अब चटनी बनाने के लिए एक पैन लिया है, उसमें डाला है सरसों का तेल, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच काली सरसों, थोड़ी सी हींग और एक चम्मच सौंफ। उसी में हम अपनी आंवले को भी डाल देंगे और इसे कम से कम तीन से चार मिनट इसी तरह चलाते हुए भून लेंगे। इसमें डालेंगे ऊपर से एक चम्मच गरम मसाला, काला नमक डाला है आधा चम्मच। नमक कम ही डालें क्योंकि हम पहले आंवले में भी नमक डाल चुके हैं। और इसे अच्छे से चलाते रहेंगे। इसे अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद इसे इस तरह थोड़ा सा मैश ही कर लेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं करना, बस थोड़ा थोड़ा सा ही कुचलना है। उसमें डालेंगे अभी एक चम्मच लाल मिर्च, कुछ आठ से दस काली मिर्च को कूट के डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें डालेंगे 300 ग्राम गुड़, 250 ग्राम चीनी डाल रही हूँ मैं। आप चाहें तो इसे गुड़ में भी बना सकते हैं, लेकिन गुड़ से कलर थोड़ा काला काला सा हो जाता है ना, इसलिए मैं दोनों चीज़ ले रही हूँ। आप चाहें कोई भी एक चीज़ से बना सकते हैं। अब इसे इसी तरह चलाते रहेंगे और इसे पाँच से सात मिनट लगेंगे बनने में। बन के तैयार हो जाएगी पाँच से सात मिनट के अंदर। आपको ये अभी पतली लग रही है, लेकिन ये ठंडी होने के बाद गाढ़ी हो जाएगी। ठंडी होने के बाद इसे किसी कंच के बर्तन में निकाल के रख लें और इसे आप कम से कम तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं। आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत लाभदायक होता है और इसे किसी न किसी रूप में ज़रूर खाना चाहिए। तो दोस्तों, इस हेल्दी और टेस्टी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ खा सकते हैं। आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।